Hello everybody, welcome back to Quant Study. I am Mujasim Akhtar. मैं आपका इंग्लिश का पोर्शन जो JKSSB class IV की रिक्रूटमेंट हो रही है उसका इंग्लिश का पोर्शन लेने वाला हूँ आज से, और उसमें टोटल 9 टॉपिक्स हैं जो कि मैं 20 टू 22 लेक्चर्स में कंप्लीट करवा दूंगा। और बात रही बाकी सब्जेक्ट्स की, वो भी इस चैनल पे ऑलरेडी चल रहे हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके उनको चेकआउट कर सकते हैं और वहाँ से आप पढ़ सकते हैं। ऑलराइट, सो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर दीजिए एंड नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल नहीं भूलना, बिकॉज जब भी नई वीडियो आएगी इस चैनल पर तब आप नोटिफाई हो जाएं जल्दी से, मीन्स आपको पता चले कि वीडियो आ गया है, अब मैं पढ़ सकता हूँ, ठीक है। उस time पे जैसे ही वीडियो आता है। और इसके जो हैं इंग्लिश के लेक्चर्स जो हैं वो रोज़ सुबह आई मीन मॉर्निंग में 11 ए एम में से स्टार्ट होंगे, ठीक है, यानी कि 11 ए एम पे रोज़ डला करेंगे लेक्चर्स। तो इंग्लिश जो है, इंग्लिश आपको रोज़ 11 बजे पढ़ने आना है, ठीक है, इस चैनल पे। तो, अ, इतना ही बोलूँगा। तो let's start the video and अभी जो है बहुत एक्साइटमेंट के साथ हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। लेक्चर जो है बहुत इजी वे में होगा, सिंपल होगा, वैसी कोई डरने की बात नहीं है कि it will be quite hard. लेकिन अगर फिर भी आपको कोई डाउट्स रहते हैं वगैरह ये सब अगर रहते हैं तो आप मुझे पूछ सकते हैं, आप हमें कमेंट्स करके मतलब पूछ सकते हैं and will try to solve them. And अगर फिर भी मतलब कोई किसी को डायरेक्ट आंसर नहीं मिल पा रहा है, फिर जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो मैं एक ही वीडियो में लूँगा, मतलब आपके क्वेश्चंस जितने भी होंगे बच्चों के वो मैं एक ही वीडियो में लूँगा, ठीक है। I hope you understood what I, uh, tried to say, ठीक है, अभी तक। तो let us just start the video now. So first जो हमारा टॉपिक है, हम पहले DETERMINERS लेने वाले हैं, क्योंकि DETERMINERS का ही पार्ट जो है, अ, आर्टिकल्स उसी का पार्ट है, ठीक है। तो इसलिए हम क्या लेने वाले हैं, फर्स्टली DETERMINERS, ठीक है। पहले समझते हैं कि DETERMINERS होता क्या है, ठीक है। तो क्या होता है DETERMINERS? Simple, it's very very simple and easy to understand this. DETERMINERS ऐसे वर्ड्स होते हैं जो एक नाउन को इंट्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। जैसे हम, अ, किसी को इंट्रोड्यूस करते हैं कि कितना, मतलब कितना पढ़ा है तुमने, ठीक है। वहाँ पर भी हम एक इंट्रोडक्शन देते हैं, आप समझ रहे हैं कि इंट्रोड्यू-, इंट्रोड्यूस करना किसे कहते हैं, ठीक है। उसी तरह यहाँ पर डिटरमाइनर जो है वो एक ऐसा वर्ड है, अंग्रेज़ी का ऐसा वर्ड है, इंग्लिश का ऐसा वर्ड है जो क्या करता है, जो नाउन से मतलब पहले ही यूज़ होता है, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है कि वो नाउन से पहले यूज़ होता है और वो नाउन को क्या करता है, इंट्रोड्यूस करता है, नाउन को इंट्रोड्यूस करता है और नाउन से पहले आता है, ना कि बाद में, ठीक है। या फिर ये किसी भी एडजेक्टिव जो नाउन को डिस्क्राइब करने के लिए यूज़ हो रहा हो, ठीक है, वहाँ पर उससे पहले आता है। किससे? एडजेक्टिव जो भी यूज़ हो रहा है वो नाउन को डिस्क्राइब करने के लिए, ठीक है। ओके, तो मैंने आपको एक बात बतानी है कि आपको जो है इंग्लिश में ज़्यादातर एग्जांपल्स लेनी चाहिए अगर आप स्पीकिंग का सीख रहे हो या फिर किसी भी एग्ज़ाम का, ठीक है, Government exam का, क्योंकि वहाँ पर एग्जांपल्स आती हैं एंड स्पीकिंग में भी एग्जांपल्स ही आती हैं, ठीक है। अभी हम टॉपिक से भटकेंगे नहीं। बेसिकली हमारा टॉपिक ये है कि हमें JKSSB का सिलेबस कंप्लीट करना है, तो मैं आपको वही कराता हूँ, ठीक है। यहाँ पर हम एग्जाम्पल्स लेते हैं। पहली जो एग्जाम्पल है वो है इट्स माय बुक, ठीक है। नाउ इट इज़ शोइंग कि यहाँ पर क्या पूछ रहा है, यहाँ पर माय बुक, किसकी बुक, ठीक है, तो मेरी बुक, ठीक है, इट्स माय बुक, मेरी बुक। माई जो आ गया यहाँ पर, ये क्या आ गया, ये आ गया हमारा determiner. It's very simple to understand it, I hope you are you are getting me right, ठीक है। It's very very simple. Let's take the second example, that is I ate some oranges, ठीक है, आई एट सम ऑरेंजेस, ये भी सिंपल है, मतलब कितने, ठीक है, कितने खाए, ठीक है, सम, ठीक है। यहाँ पर ये दिखा रहा है कि सम ऑरेंजेस, कुछ ऑरेंजेस खाए, ठीक है, तो यहाँ पर ये बता रहा है कि कितने खाए, ठीक है, क्वांटिटी बता रहा है, ठीक है। एग्जाम्पल थर्ड ले, लेते हैं हम, I am talking about that bus, that bus, ठीक है, दैट बस, कौन सी बस, मतलब कौन सी बस, दैट बस, वो वाली बस, ठीक है, we are talking about that bus here, ठीक है। एग्जाम्पल फोर लेते हैं। Fourth example is this is a pen, ये एक पेन है, ठीक है, क्या क्या पेन है, एक पेन है, ठीक है। Alright, so I hope आपको ये एग्जांपल समझ में आ गई। अब बात करते हैं थोड़ा सा डिटेल में, थोड़ा सा डिटेल में, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि क्लास फोर का एग्ज़ाम है और वहाँ पर मैंने आपको जैसे कहा कि एग्जाम्पल्स पे ज़्यादा ध्यान देना है आपको। यू डोंट हैव टू, मतलब किताबी उसकी तरह आपको रटना नहीं है, you don't have to ratify the definitions and all, you just have to clear the exam and for that आपको सिंपल वे में समझना है, ठीक है। जितना सिंपल वे में आप समझेंगे उतना इजी हो जाएगा आपके लिए, ठीक है।
तो there are four types of determiners, ठीक है। कितने होते हैं? फोर टाइप्स। पहला होता है पोजेसिव, क्वांटिफायर्स होता है, डेमोन्स्ट्रेटिव होता है, आर्टिकल्स होता है, ठीक है। बात करते हैं पोजेसिव की, ठीक है। सबसे पहले हम पोजेसिव क्या होता है, ये पोजेशन या ऑनरशिप दिखाता है। जैसे हमने पहली एग्जांपल ली थी इट्स माय बुक, ठीक है। तो माई क्या दिखाता है? पोजेशन की किसकी बुक, किस, कौन इसको पोजेस करता है, ठीक है। माई, योर, हर, देयर, मैं, मेरी है, तुम्हारी है, उसकी है या उनकी है, ठीक है। मतलब ये इसकी एग्जांपल्स मैं बता रहा हूँ, ठीक है आपको। आई होप आपको समझ में आ रहा है। आ, अगर नहीं आ रहा है समझ में तो कोई बात नहीं, आप कमेंट्स में आराम से क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, वैसी कोई बात नहीं है, ठीक है। Okay, let's take its examples. अब किसकी एग्जांपल्स ले रहे हैं हम? पोजेसिव्स की, ठीक है। पोजेसिव डिटरमाइनर्स की हम एग्जांपल्स ले रहे हैं, ठीक है। पहली एग्जांपल ये है कि I will cut my hair soon. किसके हेयर? माय हेयर। पोजेशन दिखा रहा है यहाँ पे, ठीक है। इसी तरह से नीचे चलते हैं सेकंड एग्जांपल में, I guess it's your pen. मुझे लगता है कि ये आपका पेन है। किसकी पोजेशन दिखा रहा है? आपकी, ठीक है। आपका पेन मतलब आपका, दूसरे बंदे की, सेकंड पर्सन की पोजेशन दिखा रहा है यहाँ पे, ठीक है। तीसरी जो एग्जांपल है इसमें वो है they can use their own strategies. They can use their own strategies. उनकी, वो खुद की स्ट्रैटेजीज़ को आ, मतलब अप्लाई कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो किसकी? उनकी खुद की, ठीक है। यहाँ पर भी जो है ये पोजेशन शो कर रहा है, ठीक है। अब बात करते हैं क्वांटिफायर्स की। क्वांटिफायर्स ये याद रखना है कि इस ये क्या इंडिकेट करता है? क्वांटिटी इंडिकेट करता है, ठीक है। मैं आपको क्या बता रहा हूँ, आपको मैं नोट्स यहाँ पे कम दे रहा हूँ लिखने के लिए, लेकिन इसमें आपको समझने, अगर आप समझेंगे तो it will be very simple for you to you know clear, clear the exam. Like English वाला जो पोर्शन है, it's very important to get good marks, ठीक है। ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी भी आप ले सकते हैं अगर आप मतलब अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो क्वांटिफायर्स जो होते हैं वो इंडिकेट क्या करते हैं? क्वांटिटी, जैसे कि ऑल, ईच, सम। इसके लिए भी हमने एग्जाम्पल पहले ही पढ़ा था, ठीक है। वहाँ पर मैंने आपको बताया था सम ऑरेंजेस, ठीक है। तो वो भी क्या शो करता है? क्वांटिटी, कितने, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर फिर से इसकी एग्जांपल्स लेते हैं हम। एग्जाम्पल वन ये कहती है कि all of us are busy today.
कितने, हम में से कितने बिजी हैं, ऑल, ठीक है। तो ऑल क्या आ गई यहाँ पर, ये भी क्या आ गई, quantity, which means it is a quantifier, like it is a determiner, uh, determiner which is a quantifier. Okay, second example is that some of the students are not present, ठीक है, some of the students are not present. How many students are not present, ठीक है, अगर क्वेश्चन में बोला जाए तो कितने स्टूडेंट्स प्रेजेंट नहीं है, तो सम, सम ऑफ द स्टूडेंट्स, ठीक है, उम्मीद है आपको समझ आ रहा है, सम ऑफ द स्टूडेंट्स, ठीक है। यहाँ पर भी हम क्या यूज़ कर रहे हैं, सम, ये क्या है, क्वांटिटी दिखा रहा है। उसी तरह each of them will face difficulties in future, उनमें से जो सभी लोग हैं, ईच, ईच जो यहाँ पर दिखा रहा है सभी, है ना, तो यहाँ पर ये क्या बता रहा है, ये भी इंडिकेट क्या कर रहा है, क्वांटिटी की कितने, उनमें से कितने, ठीक है, तो ईच ऑफ देम, तो ईच क्या दिखा रहा है यहाँ पे, quantity. Alright, so let's move to next one, demonstrative, ठीक है। डेमोन्स्ट्रेटिव जो ये डिटरमाइनर होता है, it is use to identify things और person that is being referred to. Identify, ये एक्चुअली क्या करता है, ये किसी भी, कोई भी चीज़ होती है या कोई भी पर्सन होता है, उसको आइडेंटिफाई करने में, मतलब कौन सी चीज़ है, तो ये हमें मदद करते हैं। तो एग्जाम्पल इस तरह से है कि दिस, दैट, दीज और दोज, यानी कि ये, ये जो हैं ये डेमोन्स्ट्रेटिव्स होते हैं। अब लेते हैं इसकी जो एग्जाम्पल्स एक्चुअल में हैं वो एग्जाम्पल्स वो कैसे हैं। I do not like this behaviour, ठीक है, I do not like this behaviour, कौन सा बिहेवियर, दिस बिहेवियर जो हो रहा है, ठीक है, ये आ गया एक। दूसरी एग्जाम्पल ये है, would you like to have that orange, कौन सा ऑरेंज, दैट ऑरेंज, वो ऑरेंज। पहले क्या था, ये, ये बिहेवियर, अब क्या है, that orange, okay, that orange, वो ऑरेंज, ठीक है। थर्ड एग्जाम्पल पे चलते हैं, please take care of these documents, इन डॉक्यूमेंट्स का, ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं इनका ख्याल रखना, ठीक है, विच मीन्स इन डॉक्यूमेंट्स का ख्याल रखना, ठीक है। मैं आपको हर चीज़ ट्रांसलेट करके बता रहा हूँ, तो अगर आपको तब भी नहीं समझ आएगा तो कोई बात नहीं, यू कैन कमेंट डाउन, ठीक है।
अब मैं आपसे चार क्वेश्चंस पूछूंगा, ठीक है। चार क्वेश्चंस के आपको जो आंसर्स हैं वो कमेंट्स में करने हैं।
आपको ट्राई करना है, अगर आपके आंसर्स जो हैं गलत भी होते हैं तो कोई बात नहीं, I will help you, okay, I will help you. And आपको क्या करना है, आपको सभी क्वेश्चंस के आंसर्स देने हैं। और अगर आपको किसी का आंसर नहीं आता, आप ट्राई करके डाल दीजिए, आई विल आंसर यू, मतलब वहाँ पर मैं आपको बता दूंगा कि what will come in place of whatever जो भी आप कमेंट में करेंगे, ठीक है। I will answer each and everybody, ठीक है। Okay, so thank you so much for watching this video. I will see you in the next video.